आज के लेक्चर में हम सीखेंगे कि BUOYANCY का प्रिंसिपल क्या है। तो इस लेक्चर में फर्स्ट ऑफ ऑल हम अंडरस्टैंड करेंगे BUOYANCY प्रिंसिपल और Buoyant Force. इसके बाद हम ये समझेंगे कि Buoyant Force कहाँ काम करता है, कैसे काम करता है और कैसे उसको जो है मेज़र करें। फिर इसके बाद हम इस BUOYANCY प्रिंसिपल का एप्लीकेशन पार्ट समझेंगे। तो Hydrometer एक डिवाइस है जो कि BUOYANCY प्रिंसिपल पर डिपेंडेंट है और ये जो है लिक्विड के स्पेसिफिक ग्रेविटी को मेज़र करने के काम आता है। और थर्ड जो पार्ट है वो जिसमें हम जो है इस BUOYANCY प्रिंसिपल का यूज़ जो है वो एक प्रॉब्लम को समझने की कोशिश करेंगे। तो अगर आप देख पाएँ दाएं साइड में एक जो है समुद्र है और उस समुद्र में एक हिमखंड जो है वो तैर रहा है। तो ये जो हिमखंड तैर रहा है इसको फ्लोटिंग बॉडी कहते हैं और जो आपका सी लेवल है उसके नीचे वाला पार्ट सबमर्ज लेवल होता है और उसके ऊपर वाला जो लेवल है उसको फ्लोटिंग फ्लोटिंग पार्ट कहते हैं और नीचे वाला सबमर्ज, और इसको ओवरऑल जो है हम फ्लोटिंग बॉडी कहते हैं। और ये BUOYANCY का जो सिद्धांत था ये ग्रीक साइंटिस्ट आर्किमिडीज ने दिया था, जहां उन्होंने बताया था कि अगर कोई बॉडी है जो किसी लिक्विड में पार्शली सबमर्ज्ड है या पूरी तरह से डूबी हुई है तो उस पर एक Buoyant Force काम करेगा और जो ये Buoyant Force काम करेगा ये Buoyant Force उस बॉडी के द्वारा डिस्प्लेस जो वाटर है उस वाटर के वेट के बराबर ऊपर की दिशा में कार्य करेगा। तो अगर हम इस चीज़ को समझना चाहें तो हम एक एग्जांपल लेते हैं। यहाँ आपके सामने दो फिगर हैं और एक लेफ़्ट में फिगर है, एक राइट में फिगर है, जिसमें से लेफ़्ट वाले फिगर को हम वी आर कंसिडरिंग कि हम केस वन ले रहे हैं और केस वन ऐसा है जिसमें एक बॉडी जो है वो आपकी A D C B completely डूबी हुई है, तो ये एक सबमर्ज केस है। और दूसरे केस में हम अज्यूम कर रहे हैं दिस इज़ केस टू, और वहाँ पर ये बॉडी जो है वो पार्शली जो है वो डूबी हुई है या कि हम ये कह सकते हैं कि वो फ्लोट कर रही है। तो अगर आप देख पा रहे हो तो ये आपका लेफ्ट वाला केस वन, इसमें बॉडी जो है वो आपकी ए डी सी बी है और दूसरे केस में भी ए बी सी डी है, ए बी सी है। और यहाँ पर एक जो सरफेस आप देख पा रहे हैं A to C floating body, उसके ऊपर जो है कुछ पार्ट है और इसमें कुछ नीचे पार्ट है। तो चलिए सबसे पहले हम जो है केस वन लेते हैं जब जो है बॉडी सबमर्ज्ड है। तो उस केस में अगर हम ये अज्यूम करें कि जो सरफेस आपकी ए डी सी है, इस ए डी सी सरफेस पर जो वर्टिकल फोर्स काम कर रहा होगा, द्रव का प्रेशर, लिक्विड का प्रेशर वर्टिकली डाउनवर्ड होगा। तो अगर हमें कैलकुलेट करना हो कि ये प्रेशर जो लिक्विड का लग रहा है, फ्लूइड प्रेशर, वो कितना होगा, तो ये जो है इसके ऊपर जितना पानी है उस पानी का जो वेट होगा उस वेट के बराबर जो है वर्टिकली डाउनवर्ड फोर्स काम कर रहा होगा, जिसको फ्लूइड प्रेशर कहेंगे। चूँकि आपने पढ़ा ही हुआ है कि किसी भी एक लोकेशन की अगर बात करें तो उससे ऊपर जो है जो फ्लूइड की हाइट है वही उसका प्रेशर होगा। तो अगर हम surface A B A D C के बारे में लिखना चाहें तो ए डी सी के ऊपर जो प्रेशर काम कर रहा है वो प्रेशर जो है उस पानी के वेट के बराबर है जो कि आपकी surface A F E C और डी और फिर बैक टू ए, ए मैं लिखना भूल गया हूँ, वहाँ पर जो है जो टोटल पानी है वो पानी का वेट उसके बराबर जो है वो काम करेगा सरफेस ए डी सी पे। अब हम दूसरी सरफेस की बात करते हैं जो ए बी सी है। तो ए बी सी सरफेस पर वैसे देखेंगे तो पानी अपवर्ड काम कर रहा है, प्रेशर जो काम कर रहा है अपवर्ड काम कर रहा है, और चूंकि स्टैटिक फ्लूइड है तो किसी भी एक पॉइंट पर प्रेशर जो है वो हर डायरेक्शन में सेम होगा, वो उस पॉइंट पर ऊपर बात करें, नीचे बात करें, दाएं बात करें, बाएं बात करें। तो ए बी सी पर जो प्रेशर काम कर रहा है वो इसके ऊपर जो पानी का वॉल्यूम है, वेट ऑफ the fluid है, उसके बराबर होगा। तो इस वॉल्यूम की अगर हम बात करें तो ये जो मास आपका कंटेंट हो रहा है ये आपका A F E C B A में, तो सरफेस ए बी सी पे जो वेट काम कर रहा है, वाटर वाटर वेट अज्यूम करें इमेजिनरी जो काम कर रहा है वो है वेट ऑफ विदिन जो कंटेंट है surface A F E C B और ए में। तो ये दो इक्वेशन है। अब अगर हमें BUOYANCY Force पता करना है तो BUOYANCY Force इन दोनों फोर्स जो काम कर रहे हैं, एक ऊपर की दिशा में और एक नीचे की दिशा में, तो इन दोनों फोर्सेस का जो रिजल्टेंट फोर्स होगा वो जो है बायंस फोर्स होगा। तो ए बी सी पे आप देख रहे हैं अपवर्ड्स और ए डी सी पर डाउनवर्ड्स। तो इन दोनों का अगर हमें रिजल्टेंट निकालना हो तो हमें इक्वेशन टू में से इक्वेशन वन जो है घटा देनी है। तो अगर हम इक्वेशन टू में से वन को घटाएंगे तो हमें जो है जो हमें जो है जो दोनों केस में जो वॉल्यूम था, वॉल्यूम ऑफ वाटर था, उनके सब्सट्रैक्शन को करेंगे तो हमें जो है बॉडी के वॉल्यूम के बराबर जो है वो वेट मिलेगा। तो अगर आप देख पाए तो जो सरफेस है आपकी बॉडी की वो जो है ये ए एफ, इसको हम इस तरह लिख सकते हैं कि weight of the liquid which is contained in the A F E C B A and weight of the liquid which is contained in A F E C D. So ये जो है इस बॉडी के वॉल्यूम के बराबर, अ, पानी का जो है वो वेट जो है वही निकल के आएगा और वो जो है आपका Buoyant Force होगा। इसको हम लिख पा रहे हैं weight of A D C B A. So this is your buoyant force and we can write it as a B F. Now, uh, हम अगर, uh, इसको, uh, देख पाएँ कि अगर इस Buoyant Force की जो डायरेक्शन होगी वो अपवर्ड्स होगी। अपवर्ड्स इसलिए होगी कि अगर, uh, आप नोटिस करें तो सरफेस ए डी सी पर जो है फोर्स काम कर रहा है डाउनवर्ड्स और ए बी सी पे जो फोर्स काम कर रहा है वो अपवर्ड्स, और ए बी सी सरफेस जो है वो ए डी सी सरफेस के कंपैरिजन में डीपर डेप्थ पर है। तो जैसे जैसे हम, अ, पानी में नीचे जाएंगे वैसे वैसे प्रेशर बढ़ता जाता है। तो प्र-, जो सरफेस ए बी सी है उस पर काम करने वाला फोर्स ए डी सी सरफेस पे काम करने वाले फोर्स में हमेशा ही ज़्यादा होगा। तो इसलिए जो है Buoyant Force की जो डायरेक्शन निकल के आएगी वो हमेशा अपवर्ड्स निकल कर आएगी। दूसरा इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि, अ, हमें ये जानना है कि Buoyant Force काम कहाँ से करेगा। तो ये जो डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम ऑफ वाटर है ये उसी के सेंट्रॉयड पर ये अपवर्ड डायरेक्शन में काम करेगा और इसको हम रिप्रेजेंट करेंगे सी बी से। नाउ I hope कि, uh, अब आपको ये प्रिंसिपल समझ में आ चुका होगा और इसी, uh, अंडरस्टैंडिंग का इस्तेमाल जो है हम किसी फ्लोटिंग बॉडी पर जो, uh, Buoyant Force काम करता है उसको इवेलुएट करने के लिए करेंगे। तो केस टू में देखें तो ये एक बॉडी है जो ए बी सी ए है और इसका जो है कुछ पोर्शन जो है ये जो ए टू सी लाइन है इसके नीचे जो पोर्शन है इस सरफेस के नीचे वो डूबा हुआ है और इसके ऊपर वाला जो पोर्शन है वो सारा का सारा जो है फ्लोटिंग है और ये बा-, नीचे वाला ये है। और इस, अ, बॉडी में जो डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम ऑफ वाटर है वो ए सी बी जो सरफेस है इस सरफेस के बराबर वॉल्यूम ऑफ वाटर डिस्प्लेस्ड हो रहा है और इस वॉल्यूम में अगर हम गामा डब्ल्यू से मल्टीप्लाई कर दें तो हमें वो टोटल, अ, Buoyant Force निकल जाएगा। तो अगर हम इस चीज़ को, अ, और सिंपलिस्टिक वे में करना चाहें तो हम इसको लिख सकते हैं कि weight of the, uh, liquid which, uh, which is contained inside the A B C A. तो इस सरफेस जो हैश की हुई है इस सरफेस या सॉरी इस वॉल्यूम का जो डिस्प्लेस्ड वेट होगा वाटर का वही जो है आपके Buoyant Force के बराबर होगा और ये Buoyant Force इस डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम के सेंट्रॉइड पर काम करेगा जो कि अपवर्ड डायरेक्शन में होगा और इसको हम पॉइंट को रिप्रेजेंट करेंगे सी बी से।
तो अब हम BUOYANCY पर एक Numerical Problem लेते हैं। वो Numerical Problem कुछ इस तरह का है जहाँ पे the 500 newton flat bottom container जो फिगर ए में शो कर रहा है that is 600 mm metre wide and 900 metre long. So हमें डिटरमाइन करना है कि depth of container that will float in the water जब इस कंटेनर के अंदर जो है वो एक मास रखा हुआ है जो कि 200 न्यूटन का एक स्टील ब्लॉक है, और दूसरे केस में जब ये ब्लॉक जो है वो उस कंटेनर से रस्सी के माध्यम से कनेक्ट करके लटका दिया जा रहा है और पानी में पूरी तरह से डूबा हुआ है, तो हमें कितना डेप्थ ऑफ सबमर्जेंस होगा ये पता करना है। जबकि ये दिया हुआ है कि जो specific weight of the steel है वो है 77 किलो न्यूटन पर क्यूबिक मीटर। तो इस प्रॉब्लम को अगर हम सॉल्व करना चाहें तो सबसे पहले हमें ये समझने की ज़रूरत है कि वो कौन सा प्रिंसिपल है जो हमें अप्लाई करना है। तो अगर हम देखें तो दोनों ही केस में जो है टोटल सिस्टम का जो मास है वो वेट है जो वो चेंज नहीं हो रहा है। तो दोनों ही केस में अगर ये बॉडी को फ्लोट करना है तो जो Buoyant Force है वो total weight of the system इतना जनरेट हो जाना चाहिए। तो दोनों ही केसेस में ये चीज़ें कांस्टेंट रहनी है, बस जो Buoyant Force है उसका शेयर चेंज होगा। तो पहले केस में अगर देखें तो अगर हम कंटेनर के अंदर जब मास रखे हैं तो ये डी डेप्थ तक सबमर्ज्ड हो रहा है, और ये जो डी डेप्थ है इस डेप्थ की वजह से जो पानी डिस्प्लेस होगा उसका जो हम वेट निकालेंगे वो जो है कंटेनर और ब्लॉक के वेट के बराबर जो है होगा। तो इसको हम कुछ इस तरह समझ सकते हैं कि हमें जो है वो, अ, कंटेनर का वेट लेना है और ब्लॉक का वेट लेना है, दोनों का जो वेट है वो जो है टोटल जो सबमर्ज्ड डिस्प्लेस्ड वाटर होगा उसके बराबर जो है इक्विलिब्रियम करने के लिए इक्वेशन लेना है। दूसरे केस में अगर हम देखें तो हमने क-, हमने जो ब्लॉक उठा के जो है वो पानी के अंदर डाल दिया और ये एक रस्सी से बंधा हुआ है। इस केस में क्या हो रहा है कि आपका जो ब्लॉक है वो पानी के इनसाइड है, तो ये भी जो है वो पानी डिस्प्लेस करेगा। अब ये डिस्प्लेस कितना करेगा, अपने आयतन के, अपने वॉल्यूम के बराबर, और इस पूरे सिस्टम का जो डेप्थ ऑफ सबमर्जेंस है वो चेंज हो जाएगा और वो सपोज करिए कि डी से डी डैश हो जा रहा है। तो इस केस में ऐसा हो रहा है कि जो, अ, टोटल जो BUOYANCY Force है वो दो जगह से आ रहा है, एक तो जो आपका, अ, ब्लॉक है उसकी वजह से डिस्प्लेस वॉल्यूम और दूसरा जो आपका कंटेनर है उसकी, अ, डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम की वजह से। जबकि पहले केस में सिर्फ और सिर्फ कंटेनर की वजह से जो डिस्प्लेसमेंट हो रहा था वो ही रिस्पॉन्सिबल था। तो आइए, अ, केस वन को सॉल्व करते हैं। और हमने ये माना हुआ है कि पानी कंप्रेसिबल इनकम्प्रेसिबल है और पानी की जो, अ, स्पेसिफिक ग्रेविटी है सॉरी पानी की जो स्पेसिफिक वेट है वो nine point eight one ten to power three newton per metre cube है। तो इस तरह के सभी सवालों को करने के लिए हमें एक एफ बी डी डायग्राम खींचने की ज़रूरत है। तो अगर हम इस बॉडी का एफ बी डी डायग्राम खींचें तो सारे फोर्सेस को अगर वाई डायरेक्शन में जोड़ दें तो उनका जो है सम जो है वो जीरो आना चाहिए। वाई डायरेक्शन जो है आपकी अपवर्ड्स है और ऊपर की तरफ है। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि वाई डायरेक्शन में कौन-कौन से फोर्सेस काम कर रहे हैं। तो वाई डायरेक्शन में एक का फोर्स काम कर रहा है जो भार है इस ब्लॉक का, दूसरा जो है वेट है इस कंटेनर का, और इन दोनों को अगर हम जोड़ें तो ये दोनों डाउनवर्ड्स काम कर रहे हैं और जो Buoyant Force काम कर रहा है वो ऊपर की ओर काम कर रहा है। ये BUOYANCY फोर्स जो है वो कंटेनर के सबमर्जेंस की वजह से प्रोड्यूस हुआ है, जो कंटेनर आपका डीप डेप्थ तक सबमर्ज था। अगर, अगर हम इन दोनों चीज़ों को इक्विलिब्रियम मिलाना चाहते हैं तो हमें जो है बाकी लेफ्ट के जो पोर्शन में है वो सारी चीज़ें दी हुई हैं। राइट के पोर्शन के लिए हमको जो है वॉल्यूम ऑफ कंटेनर जो डिस्प्लेस्ड हो रहा है वो निकालना है। तो वॉल्यूम ऑफ जी कंटेनर जो है वो है सिक्स हंड्रेड एम एम, तो सिक्स हंड्रेड को हम लिख सकते हैं पॉइंट सिक्स मीटर, और जो लेंथ है वो पॉइंट नाइन मीटर है जो प्लेन के इनसाइड में जो दिख नहीं रही है, और जो डी डेप्थ पर तक है तो ये जो है टोटल वॉल्यूम है जो कि वाटर का डिस्प्लेस्ड होगा। और इसमें अगर हम मल्टीप्लाई कर दें nine point eight one multiplied by ten to the power three से, तो ये टोटल जो है उस पानी का वेट आ जाएगा जो कि इस कंटेनर की वजह से डिस्प्लेस हो रहा है। तो आ, इसको अगर हम जो है इक्विलिब्रियम के लिए लिखना चाहें तो weight of body plus weight of container जो है वो जो है 500 और प्लस 200, तो ये आ जा रहा है 700। तो ये हमारी जो है दो इक्वेशन हो गई, इक्वेशन एक और दो। तो हमें इसको सॉल्व करने के लिए इक्वेशन एक और दो जो है वो बराबर होंगे। उन दोनों को अगर हम लिखें अगले स्टेप में तो ये लिखा जा सकता है कि सात सौ बराबर point six multiplied by point nine multiplied by D and multiplied by nine point eight one multiplied by ten to the power three. तो इस इक्वेशन को अब हमें सॉल्व करना है, तो हम यहाँ से डेप्थ ऑफ जो है सबमर्जेंस निकाल पाएंगे। तो अगर हम इसको लिखें तो d is equal to सात सौ divided by point six point nine point five four point six point nine point point five four हो गया, multiplied by nine point eight one ten to the power three. तो ये वैल्यू जो आप कैलकुलेट करेंगे तो ये निकल कर आएगी zero point one three two metre, या आप कह सकते हैं कि एक सौ बत्तीस एम एम।
तो ये पहला पार्ट जो है वो हो गया। अब जो है हम दूसरे पार्ट की ओर जाते हैं। उस पार्ट में हमने क्या किया है कि हमने जो है वेट को जो है वो रस्सी से बांध के पानी में लटका दिया है और ये फोर्स जो है वो नीचे काम कर रहा है और इस पर जो है बायंस फोर्स काम करेगा वो ऊपर की ओर। इस कार्यक्रम को करने की वजह से जो है जो कंटेनर है जो उसकी डेप्थ डेप्थ थी वो चेंज हो जाएगी और वो अज्यूम कर ले रहे हैं कि डी डैश हो जा रही है। जो हमारी depth depth of the container है वो चेंज हुई। तो ये डी डैश जो है जितना वॉल्यूम डिस्प्लेस करेगा प्लस जो है हमारा जो ब्लॉक है वो जो वॉल्यूम डिस्प्लेस करेगा, उन दोनों के वेट के बराबर जो है BUOYANCY Force होगा। उसको हम लिख सकते हैं कि total buoyancy force is F B, तो F B is F B C plus F B B. तो एफ बी सी जो है कंटेनर की वजह से BUOYANCY Force और एफ बी बी जो है वो ब्लॉक की वजह से जो फोर्स निकल के आएगा, ब्लॉक की वजह से जो डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम होगा उसकी वजह से जो Buoyant Force होगा वो ये होगा। तो दोनों चीज़ें अगर हम देख पाएँ, देखिए एक फोर्स ब्लॉक पे और एक जो है कंटेनर की वजह से BUOYANCY Force. तो एफ बी बी और वो हो गया एफ बी सी। ओके, तो इसको इक्वेशन थ्री वन वन हम लिख चुके हैं, तो इसको इक्वेशन जो है हम थ्री लिखेंगे। अगला स्टेप, अगले स्टेप में आ, हमें जो है वो स्टील का वॉल्यूम नहीं पता है, तो हमें वॉल्यूम तो नहीं दिया है लेकिन डेंसिटी और वेट दोनों दिया है, तो हम इससे स्टील का वॉल्यूम जो है वो निकाल सकते हैं। तो स्टील का जो वॉल्यूम है उसको हम लिख सकते हैं V S T, V S T is equal to space weight of the steel block divided by divided by density या unit weight of the steel weight. तो ये हम लिख सकते हैं दो सौ बटे सतहत्तर multiplied by ten to power three. तो ये वैल्यू अगर आप कैलकुलेट करेंगे तो ये वैल्यू अगर निकल के आएगी वो है टू पॉइंट सिक्स दस की घात तीन माइनस तीन न्यू मीटर क्यूब। तो इतना जो है वॉल्यूम ऑफ स्टील हो गया। और इसी स्टील के वेट के बराबर ही जो है पानी डिस्प्लेस होगा और उसका जो वेट निकालेंगे वो ही BUOYANCY Force जो है वो ब्लॉक की वजह से प्रोड्यूस हो रहा है। तो अगर हमें इसको निकालना है तो पहले हम कंटेनर का निकालेंगे, तो that is your point six point nine multiplied by ये जो चौड़ा है वो है पॉइंट सिक्स मीटर चौड़ा है और मल्टीप्लाइड बाई डी डैश, और इसमें हम जो है पानी की यूनिट वेट से मल्टीप्लाई करेंगे तो वो हो जा रहा है nine point eight one multiplied by ten to the power three. ये जो है BUOYANCY Force क्रिएट हुआ सिर्फ और सिर्फ कंटेनर से। प्लस जो ऊपर हमें वॉल्यूम मिला है वो है two point six ten to the power minus three और इसमें हमें मल्टीप्लाई कर देना है पानी के यूनिट वेट से, that is 9.81 multiplied by ten to power three. ये हमारा टोटल जो है BUOYANCY Force है जो काम कर रहा है, और यही BUOYANCY Force जो है टोटल सिस्टम के वेट को जो है वो सपोर्ट किया है। तो हम इसको लिख सकते हैं कि इसको हम जो है टोटल वेट निकल के आएगा 500 प्लस 200 इक्वल टू 700 न्यूटन, और यही BUOYANCY Force के बराबर हम दोनों इक्वेशन को जो है इक्वल करके हम सीधे जो है डी डैश की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो 700 बराबर कॉमन ले लें तो 9.81 ten to the power three ये कॉमन लेके बाहर आ गया, और बाकी एक्सप्रेशन आप ऐसे लिख सकते हैं, वो हो गया आपका 2.6 ten to the power minus three plus point five four multiplied by D dash, और यहाँ से जो है आप चाहें तो डी डैश की वैल्यू सॉल्व कर लें। तो डी डैश की वैल्यू अगर आप सॉल्व करेंगे तो ये वैल्यू कैलकुलेट करने पर आ रही है 0.127, यानी कि metre, that is your 127 mm। यहाँ पर जो एक गौर करने वाली बात है कि जब आपने जो है ब्लॉक को बाहर निकाल दिया तो जो displaced volume by the container था वो कम हो गया, क्योंकि पहले जो है 132 mm डिप था, अब जो है 127 mm ही डिप है। तो <clears throat> ये इन दोनों अगर हम कंपेयर करें तो पहले केस में सिर्फ और सिर्फ कंटेनर के डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम की वजह से BUOYANCY थी, और दूसरे केस में कंटेनर के वॉल्यूम से जो डिस्प्लेस्ड वेट निकल के आ रहा है और ब्लॉक की वजह से जो डिस्प्लेस्ड वॉल्यूम पानी का निकल के आ रहा है उसकी वजह से जो वेट है उसकी वजह से BUOYANCY Force काम कर रहा है। तो I hope, मुझे लगता है कि ये सवाल आपको क्लियर हो गया। एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट है कि अगर आपका ब्लॉक किसी भी डेप्थ पर है, किसी भी डेप्थ पर तैर रहा है, मतलब डिप्ड है, तो उसकी वजह से ये आंसर आपका जो है वो चेंज नहीं होने वाला है। इसका तो इसका मतलब ये है कि डेप्थ, किसी भी डेप्थ पर ब्लॉक हो, आपका आंसर चेंज नहीं होने वाला है। तो मूव करते हैं अपने नेक्स्ट टॉपिक Hydrometer पर। तो Hydrometer एक डिवाइस है जो कि किस वेरियस टाइप्स के जो लिक्विड्स हैं उनकी जो है स्पेसिफिक ग्रेविटी नापने के काम आता है। You can say specific gravity, specific density, आप कुछ भी कह सकते हैं। तो किसी भी लिक्विड की जो है स्पेसिफिक ग्रेविटी आप इस Hydrometer से नाप सकते हैं। और ये जो Hydrometer है ये BUOYANCY के प्रिंसिपल पर आ, काम करता है। तो यहाँ पे जो है आपको एक फिगर में आपको एक Hydrometer दिखाया गया है, और ये Hydrometer जो है एक हॉलो ग्लास ट्यूब का बना हुआ एक इंस्ट्रूमेंट होता है। इस तरह से कि नीचे बल्ब और एक ऊपर जो है एक मेजरिंग सिलेंडर होता है। तो ये जो आप देख पा रहे हैं हाईलाइटेड एरिया, यही आपका Hydrometer है। टॉप पोर्शन में जो है हम स्पेसिफिक ग्रेविटी मेजर करते हैं और बॉटम में जो है एक हैवी वेटेड मास होता है। इसकी वजह से ये हमेशा जो है तैरता ही पोजीशन में रहेगा और टॉप पोजीशन से आप एस डब्ल्यू की वैल्यू जो है वो आप पढ़ सकते हैं। तो अगर हम बात करें अगर हम बात करें कि इस Hydrometer को अगर पानी में डिप्ड किया जाए तो जिस लोकेशन पर पा, पानी की सरफेस और मेजरिंग सिलेंडर इंटरफेस बनाएगा, वो जो लोकेशन है वो आपकी S W is equal to one point zero, that is the specific gravity of the water, उस पॉइंट को शो करेगा। अगर हम इसी Hydrometer को किसी दूसरे लिक्विड में डिप कर दें तो वो जो dipped height of the bulb है या डिप्ड हाइट ऑफ या ग्रेजुएशन की जो हाइट है जहाँ तक डिप हो रहा है वो डेफिनेटली चेंज होगी। और हम इसमें BUOYANCY का प्रिंसिपल अप्लाई करके हम जो है फाइंड आउट कर सकते हैं कि specific relative density of any liquid क्या होगी। तो uh, अगर हम इस पर जो अप्लाई करना चाहें तो हमेशा ये जो है वेट ऑफ जो वेट जो होगा इस पूरे के पूरे जो है हमारे Hydrometer का, वो हमेशा जो है सेम रहने वाला है। तो चेंज जो लेंथ होगी वो सिर्फ जो है डिप्ड लेंथ जो है वो चेंज होने वाली है। तो अगर हम BUOYANCY प्रिंसिपल यूज़ करें तो हम लिख सकते हैं कि वेट ऑफ सिलेंडर जो है वो हम सपोज कर लें कि वॉल्यूम जो डिस्प्लेस्ड हो रहा है जब पानी में डूबा है तो वो we not के बराबर है। तो we not के बराबर जो वॉल्यूम डिस्प्लेस्ड हो रहा है वो देखिए आपको हाईलाइटेड पोर्शन में दिखाया हमने, और यही वॉल्यूम डिस्प्लेस हो रहा है। और इसमें अगर हम डेंसिटी या specific weight of the water multiply कर दें तो ये टोटल जो है Hydrometer के वेट के बराबर होगा। अब इसी पर्टिकुलर Hydrometer को हम एक दूसरे लिक्विड में डिप्ट कर रहे हैं और इस तरह से डिप्ट कर रहे हैं कि जो है वो पानी के कंपैरिजन में जो है एच मीटर और जो है ऊपर नीचे जो है डिप कर रहा है। तो ऊपर वाला पोर्शन जो है आपका फ्लोटिंग है और नीचे वाला जो पोर्शन है वो आपका सबमर्ज पोर्शन है। तो ये सबमर्ज पोर्शन जो है वो एच मीटर हाइट इसकी जो ज़्यादा है। तो हम जिस लिक्विड में इसको इंसर्ट कर रहे हैं उसकी जो है हमारे पास जो रिलेटिव डेंसिटी या आप रिलेटिव स्पेसिफिक वेट कह लें वो जो है आपकी एस एल है। तो हम इसको इस तरह से कुछ लिख सकते हैं कि specific relative relative density of the liquid is S L is equal to that is your gamma of liquid divided by the gamma of water. तो अगर हम इस इक्वेशन को रीअरेंज करें तो हम गामा ऑफ लिक्विड लिख सकते हैं एस लिक्विड या that is your relative density multiplied by the gamma W.
तो दूसरे केस में भी अगर हम ये माने कि ये जो पर्टिकुलर हमारा प्रीवियस इक्वेशन हमारा प्रीवियस इक्वेशन हम वन मान रहे हैं और जो ये हमारा मेजरिंग सिलेंडर है या Hydrometer है, इसका क्रॉस सेक्शन जो है वो ए है और जो एडिशनल हाइट इसने डिप हुई है वो जो है वो एच है, चूँकि ये लिक्विड जो है पानी के से जो है हल्का हमने माना हुआ है, तो जो हाइट एडिशनली डिप्ड हो रही है वो ए एच है। तो जो एडिशनल वॉल्यूम जो डिप हुआ वो ए एच है। तो जो टोटल वॉल्यूम अगर हम इसको कहें कि जो इसने डिस्प्लेस किया है वो V naught plus A H, तो जो ए एच है वही आपका एडिशनल है compare to the case of the water. तो हम फिर से जो है इसको यूज़ करते हुए अगर इसमें मल्टीप्लाई कर दें गामा डब्लू के बराबर, sorry gamma L into gamma L, तो ये जो है वेट ऑफ the Hydrometer के बराबर हो जाएगा। तो इक्वेशन वन और टू को अगर हम कंपेयर करें तो दोनों ही केस में वेट ऑफ the Hydrometer बराबर है, तो हम इक्वेशन वन और टू को इक्विलिब्रियम इक्वेट करके लिख सकते हैं V naught multiplied by gamma W equal to V naught plus A H multiplied by gamma L. तो गामा एल को हम रिप्लेस कर सकते हैं S L multiplied by the gamma W. तो ये क्वेश्चन कुछ ऐसा दिखेगा, V naught multiplied by gamma W is equal to V naught plus A H multiplied by S L multiplied by the gamma W. तो गामा डब्लू जो है वो दोनों तरफ कॉमन है, तो हम गामा डब्लू को ईजिली कैंसिल आउट कर सकते हैं। और इस इस इक्वेशन को अगर हम चाहें तो रीअरेंज करें, तो रीअरेंज करके हम डायरेक्ट लिख सकते हैं S L is equal to V naught divided by V naught plus A H. ये हमारा जो है वो फाइनल इक्वेशन निकल के आ रहा है, जिसको यूज़ करते हुए हम किसी भी लिक्विड की रिलेटिव डेंसिटी निकाल सकते हैं। तो अगर हम इस पर्टिकुलर Hydrometer को डिफरेंट टाइप्स के लिक्विड में, वैरायटीज़ ऑफ लिक्विड में या अलग तरह की डेंस कई तरह की डेंसिटी वाले लिक्विड में डिप करें, तो उससे जो है हम जो हमें सबमर्जेंस हाइट होगी, हम मान लें कि वो H one, H two, H three, H four है किसी चार लिक्विड में, तो इनके करस्पॉन्डिंगली जो है और इसकी जो रिलेटिव डेंसिटीज़ है वो सपोज करिए S L one, S L two, S L three, S L four है, तो ये सारे के सारे हम जो है वैल्यू निकाल कर हम अपने Hydrometer को जो है कैलिब्रेट कर सकते हैं। और एक बार हमारा Hydrometer कैलिब्रेट हो गया तो हम उसको ईज़िली जो है वो किसी भी लिक्विड में डिप करके उसकी रिलेटिव डेंसिटी पता कर सकते हैं। तो दूसरी चाहिए चीज़ है कि इस तरह के जो इंस्ट्रूमेंट हैं वो जो है ऑटोमोबाइल इंडस्ट्रीज़ में यूज़ की जाती है जब हमें जो है वो एसिड की जो है वो रिलेटिव डेंसिटी अगर हमें पता करनी हो। जैसे फॉर एग्जांपल जब बैटरी जो है वो कम्प्लीटली चार्ज रहती है तो एसिड की डेंसिटी कुछ और होती है, और जब बैटरी डिस्चार्ज होने लगती है तो बैटरी के अंदर जो एसिड होता है उसकी जो रिलेटिव डेंसिटी होती है वो चेंज होने लगती है। तो इन दोनों डिफरेंस का आइडिया जो है हम आराम से निकाल सकते हैं। एक एडिशनल चीज़ और है कि अगर जो है किसी भी स्थिति में ये जो है किसी हल्के द्रव्य के बजाय जो है किसी भारी फ्लूइड में दबाया जाए, जैसे मान लीजिए लिक्विड, तो ये Hydrometer अंदर ना डिप होने के बजाय ऊपर की ओर जो है उठेगा compare to the water condition. तो अगर हम S W equal to one use कर रहे हैं तो उससे नीचे की जो वैल्यूज़ आएंगी वो पानी से जो भारी लिक्विड है उनकी वैल्यू मेजर करने के लिए। तो चलिए आज का जो है लेक्चर हम जो समराइज़ करते हैं। तो हमने जो सबसे पहले है प्रिंसिपल ऑफ BUOYANCY समझा है, और दूसरा हमने जो है इस BUOYANCY प्रिंसिपल को जो है इसका वर्क एग्जांपल यूज़ किया है, और इस Numerical एग्जांपल में हमने शो किया है कि कैसे जो है किसी ब्लॉक की जो पोजीशन है वो, वो कब फ्लोटिंग में है और कब सब, कब सबमर्ज्ड है, उससे जो है BUOYANCY Force कैसे कैसे जो है चेंज हो सकता है। और तीसरा जो है हमने Hydrometer जो कि एक डिवाइस है रिलेटिव डेंसिटी किसी भी फ्लूइड की निकालने के लिए, उसका प्रिंसिपल समझा है। एक एडिशनल चीज़ जो एक इंपॉर्टेंट है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ कि ये Hydrometer जो है जब Civil इंजीनियरिंग में बच्चे सॉइल मैकेनिक्स की लैब करते हैं तो उस समय जो है हमें जब कभी किसी केस में पार्टिकल साइज डिस्ट्रीब्यूशन निकालना हो किसी गिवन सॉइल का, तो उस समय हम इस Hydrometer एनालिसिस का यूज़ करते हैं। और ये केवल है फाइन क्ले पार्टिकल के लिए, ये आपको ध्यान रखना है। फाइन क्ले पार्टिकल कह लीजिए या फाइन सॉइल पार्टिकल, उस केस में हम Hydrometer एनालिसिस करते हैं। सो, uh, आज का लेक्चर हम यहीं समाप्त करते हैं।